इस वक्त हमारे साथ दो ऐसी खास चर्चित शख्सियतें हैं जो देश के एक महान राजनीतिक घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। हम बात कर रहे हैं समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव के छोटे बेटे प्रतीक यादव और उनकी छोटी बहू APARNA YADAV की। सबसे पहले हम प्रतीक जी से सवाल करेंगे। प्रतीक, ये बताइए, राजनीति और प्रतीक का कोई नाता नहीं समझ में आता, हम शुरू से देखते आ रहे हैं। आपका पूरा का पूरा clan is into politics, Prateek क्यों दूर हैं?
देखिए मेरा बचपन से ही रुझान, रुचि जो भी कह लीजिए, महत्वाकांक्षा कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, वो कभी थी ही नहीं राजनीति की तरफ। मैंने बहुत एक छोटी उम्र पे तय कर लिया था कि मैं अपना खुद का बिज़नेस करूँगा और अपने बिज़नेस में ही कुछ ऐसा करके दिखाऊँगा कि लोग कहें कि हाँ, ये इन्होंने खुद खुद से बनाया है। तो मतलब जो बनाए हुए रास्ते पे ना चले वो प्रतीक यादव है, जो अपना रास्ता बनाए वो प्रतीक यादव है।
एक भाई साइकिल की सवारी के लिए जाना जाता है, एक भाई लैम्बोर्गिनी के लिए जाना जाता है।
जी। जी।
उसको लेके बड़ी चर्चा हुई थी, अब शायद वो थमती नजर आ रही है क्योंकि अब तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वाकई में मेहनत करके गाड़ियों का शौक रखते हैं, लेकिन प्रतीक यादव एक उनमें से एक है जो पशु प्रेमी भी हैं, कार लवर भी हैं और जिम लवर भी हैं।
जी। जी अ, मेरा मानना ये है कि आपको एक जीवन मिला है और एक जीवन में आपके कुछ सपने होते हैं। बहुत सपने नहीं होते, किसी भी व्यक्ति के पचास सपने नहीं होंगे, दस सपने नहीं होंगे, हो सकता है कि पाँच या छः या सात सपने हो। उसमें से कुछ सपने अपने परिवार के लिए होते हैं, कुछ सपने अपने स्वास्थ्य के लिए होते हैं, कुछ सपने अपने शौकों के लिए होते हैं, कुछ सपने अपने दोस्तों के लिए होते हैं, कुछ सपने अपने रिश्तेदारों के लिए होते हैं। तो एक सपना मैंने भी ये देखा था कि जब मेरे पास मैं कुछ बन पाऊँगा, कुछ कर पाऊँगा, तो एक गाड़ी जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो इस तरह की होनी चाहिए। और क्यों नहीं होनी चाहिए? अपने सपने को पूरे करने की आपकी यदि महत्वाकांक्षा हो तो उसकी पूर्ति क्यों नहीं होनी चाहिए?
हमारे साथ APARNA YADAV हैं जो अपनी बेबाकी के लिए जानी जाती हैं। अपर्णा, हमेशा आप चर्चा में रहती हैं। यादव सरनेम ज़रूर मिला आपको, लेकिन उससे हट करके काम आजकल कर रही हैं आप। मोदी प्रेमी और योगी प्रेमी कहलाने लगी हैं, क्या संकेत देना चाहते हैं?
कोई संकेत नहीं देना चाहती हूँ मैं, बस जो चीज़ मुझे सही लगती है, जैसे आपने कहा कि मैं अपनी बेबाकी के लिए जानी जाती हूँ, तो मैं बस वही चीज़ बोलती हूँ जो मुझे सत्य लगता है। और इसके अतिरिक्त मैं कभी भी आ, मतलब जो आप कह रही हैं कि योगी प्रेमी या मोदी जी की प्रेमी, इस प्रकार का कुछ नहीं है। जो मुझे लगता है कि सही चीज़ है बस वही बोल देती हूँ। जी।
आपको सपा नेता कहा जाता है, मानते यही हैं कि आप समाजवादी पार्टी के साथ हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो कहीं ना कहीं थोड़े नाराज़ दिख रहे हैं अपर्णा से।
जी। जी।
कई प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी हमने देखा। अभी हाल ही में APARNAYADAV ने राम मंदिर निर्माण के लिए 11 लाख रुपए दिए, उसको राष्ट्रीय अध्यक्ष द्वारा चंदे का नाम दिया गया, उसके लिए आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये उनका अपना मंतव्य है और उन्होंने सिर्फ मेरे लिए नहीं, उन्होंने शायद एक जनरल स्टेटमेंट दिया था सभी के लिए। पर अगर वो ये समझते हैं कि ये राशि समर्पण निधि नहीं है या किसी मंतव्य के माध्यम से दी जा रही है, तो मेरी देखिए ये स्वेच्छा थी। और राम हमेशा से मेरे इष्ट रहे हैं, हमेशा से हमारे लिए पूज्य रहे हैं और मैं एक भारतीय हूँ, मैं राम की उपासक पहले हूँ, उसके बाद फिर मुझे किसी चीज़ से जोड़ा जाए। तो मैंने अपनी स्वेच्छा से दी है, मैंने किसी पर दबाव नहीं बनाया इसके लिए और अ, मैंने बहुत मन से ये राशि दी है।
योगी सरकार के 4 साल उत्तर प्रदेश में पूरे हो रहे हैं, उस पर क्या कहेंगे?
मेरे ख्याल से कोरोना को रोकने के लिए प्रदेश में जो काम हुए हैं और देश में जो काम हुए हैं, भारत जो कि इतनी ज़्यादा आबादी वाला देश है, जहाँ पे हम लोग मानेंगे इस बात को सबसे पहले कि health care facilities as per population उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। तो मैं तो ये देखता हूँ कि economy is well hit by corona, but जो काम कोरोना को रोकने के लिए इस देश में किए गए हैं वो सराहनीय हैं। और यहाँ पे यदि इतने स्ट्रिक्ट मेजर्स नहीं लिए जाते तो इस बीमारी से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता था देश को।
योगी सरकार के बारे में क्या कहेंगे?
मैं वही कह रहा हूँ आपसे, मैं घूम के उसी बात पे आने जा रहा हूँ कि इस प्रदेश में कोरोना को रोकने के लिए जो इन्होंने काम किए हैं वो अच्छे काम किए हैं, और जिस सख्ती से किया गया है और जिस डिलीजेंस से किया गया है वो अच्छा किया है।
अपर्णा, आप क्या कहना चाहेंगे? योगी सरकार के 4 साल पूरे हो रहे हैं, इस पर क्या कहेंगे?
मैं प्रतीक जी की बात से बहुत सहमति रखती हूँ और जिस प्रकार से आदरणीय योगी जी ने अ, पूरे मेजर्स लिए कोरोना को रोकने के लिए, चाहे वो लॉकडाउन हो, चाहे वो जो है अ, खाना बंटवाया गया।
आपको लगता है योगी सरकार ने सराहनीय कार्य किए हैं?
बिल्कुल, बिल-, बहुत सराहनीय कार्य किया है। इस पीरियड में तो बहुत ही ज़्यादा सराहनीय कार्य किया है। जिनके पास चप्पलें नहीं थी, जो मजदूर आ रहे थे उनको चप्पल पहनाने का काम किया है। तो मतलब जो है बहुत बड़ा एक जो है स्टेप लिया गया, उनके लिए बस सेवा करी गई, उनके लिए जो है, अ, बाद में ट्रेन भी चलवाई गई। तो देखिए इतना बड़ा प्रदेश है और हमारे पास लगभग लगभग, अ, मैं आपको बता दूं जो सेंसस के हिसाब से लगभग लगभग एक करोड़ व्यक्ति इस प्रदेश से ट्रांजिट हुआ है, चाहे वो बिहार का हो, मध्य प्रदेश का हो, उड़ीसा का हो, ऑल टुगेदर साउथ महाराष्ट्र का हो। और साठ लाख इसमें, सिर्फ साठ लाख मैं आपको बता रही हूँ, महाराष्ट्र से सिर्फ यहाँ पर आए थे। तो आप समझ सकती हैं one crore people transiting during that phase, कितना बड़ा मतलब ये काम हुआ होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने किया। तो ये बहुत बड़ी बात है और ये सराहनीय है।
बिल्कुल, लेकिन आपकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कहते हैं कि 4 साल में लोगों की कमर टूट गई। जो जनता है वो त्रस्त है महँगाई से, बेरोजगारी से। क्या कहना चाहेंगे?
एक कृषि प्रधान देश है और हमारे पास कृषि से ही आज तक पैंसठ प्रतिशत इकोनॉमी हमारी फंक्शनिंग कर रही है। हमारी सरकारों को जितनी भी आई हैं प्राइवेटाइजेशन की तरफ या इंडस्ट्रियल उसकी तरफ बढ़ने का कदम कर रहे हैं, प्रयास किया जा रहा है, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलप करी जा रही है, मगर मोस्ट ऑफ द इंडियंस या तो भट्टे पे काम करते हैं या फिर आपके खेतों पे काम कर रहे हैं अभी भी। तो आई थिंक फार्म बिल बहुत बड़ा एक बिल आया है जो कि आई थिंक इरेडिकेट करने का काम करेगा पॉवर्टी जो बताया जा रहा है।
आप उसके पक्ष में हैं?
देखिए, मैं उसके पक्ष में हूँ या नहीं हूँ, क्योंकि किसान अभी उसके पक्ष में नहीं नज़र आ रहे हैं पूरे देश में। मैं सरकार से यही अपील करती आई हूँ कि अगर हमारे किसान खुश नहीं हैं, कुछ ऐसी बातें उनको लग रही हैं या उनके मन में किसी प्रकार की धारणा बनी हुई है बिल के प्रति, तो उनको बैठ करके उनका समन्वय करके वो साफ़ करी जाए। ऐसा ना हो, क्योंकि देखिए जो आदमी फसल उगा सकता है वो राजनीतिक फसल भी उखाड़ करके फेंक सकता है।
बिल्कुल।
तो बहुत ज़रूरी है।
प्रतीक, आप क्योंकि खुद गाड़ियाँ चलाते हैं, पेट्रोल डीजल के प्राइसेस इतने हाई हो चुके हैं कि एक आम आदमी परेशान हो चुका है उसको लेते हुए, और उसको लेके केंद्र सरकार को घेरा जा रहा है विपक्ष द्वारा भी, आम आदमी की द्वारा भी, उस पर क्या कहेंगे?
जी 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 जी। देखिए, बात तो आपकी बिल्कुल सही है कि आम आदमी बहुत ज़्यादा इस समय परेशान है, जिस तरह से पेट्रोल और डीज़ल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं। मुझे अभी भी याद है कि आज से कुछ ही वर्ष पहले जब मैं खुद ही भराने जाता था अपनी गाड़ियों में तेल, तो उस समय शायद पैंतालीस रुपये का या पचास रुपये का हुआ करता था। और अब देखिए कई प्रदेशों में तो जो मीम्स चलती हैं आजकल की सेंचुरी हो गई है और उस तरह की मीम्स भी आने लगी हैं, बड़ी फ़नी फ़नी। तो ये एक आम जनता के लिए बहुत बड़ी समस्या की बात ये है कि जो हमारे पास वाहन जितने भी हैं, हमारे पास वाहन तो हैं, अब उसके अंदर अगर तेल भराने का अगर आदमी के पास सामर्थ्य ही ना बन पाए तो उसका करेगा क्या? अपने काम पे और अपने बच्चों को छोड़ने, बच्चों को लेने, अपने रोज़मर्रे की चीज़ें करेगा कैसे? तो ये समस्या बहुत बड़ी है और मेरे ख्याल से इसका फ्यूचर में अब क्या केंद्रीय सरकार इसका निवारण निकालती है, ये तो वही जानेंगे।
बट आपको लगता है कि प्राइसेस बहुत हाई हैं और इसको लेके सरकार को कोई ना कोई फैसला लेना चाहिए?
जी, मैं वही कह रहा हूँ आपसे कि देखते ही देखते पचास रुपए से और डबल हो गया है, सेंचुरी हो गई है और आम आदमी के लिए इतनी ये कठिनाई की बात है, तो इसका कुछ ना कुछ तो रास्ता निकालना ही पड़ेगा क्योंकि हर चीज़ जो कि हमारे पास आती है, हमारे खाने पीने की चीज़ हो, चाहे वो जो भी चीज़ हो, हर चीज़ कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्ट से होके आ रही है और उस ट्रांसपोर्टेशन में उस जो फ्यूल प्राइस है उसका एक एडेड कंपोनेंट होता है, जिससे कि हर चीज़ पे महँगाई पे फ़र्क ज़्यादा पड़ जाता है।
राइट। लेंगे एक छोटा सा ब्रेक कि आखिरकार राजनीति में और आगे क्या सोचती हैं APARNAYADAV।
सहारा प्रणाम, हस्तक्षेप में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत हैं, आप हमारे दर्शकों को समझाइए।
किसी को कन्विंस ना कर सको तो कंफ्यूज करो।
अंदाज से नहीं चलता है देश, देश चलता है व्यवहार और कानून से।
और बीमारी तो किसी को पूछ के नहीं आती, वो गरीब को भी आती है और अमीर को भी आती है।
बिल्कुल।
और नए भारत को बनाने के, के लिए जो रास्ता है वो जल समृद्धि के मार्ग से जाता है।
अगले तीन महीने तक मजदूर से वो पैसा नहीं ले रहे हैं।
जो सत्ताएं हैं वहां पर उनसे पूछा क्या आपने कि भाई आपने इनको पैदल क्यों चलने दिया?
जनरल साहब, सहारा न्यूज नेटवर्क इकलौता ऐसा चैनल है
हमारे चैनल का नाम है सहारा, इसीलिए मैंने दे दिया था कोरोना गो ये नारा।
क्योंकि पर्यटक के लिए सबसे जरूरी होती है भरोसा,
भरोसा और सेफ्टी। बिल्कुल।
ये सारे फॉरेनर्स होने के बाद भी हम किसी का यानी कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं हुआ।
महामारी में हम लोग तुरंत जाके उलझ गए हैं। ये तो कहा जा सकता है कि सर मुड़ाते ओले पड़े।
तो एक तरीके से हमारे कम्युनिटी में एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी था जो पब्लिक ने काफी सपोर्ट किया।
आपकी जानकारी के लिए मैं कहना चाहूंगा कि यहाँ रिकवरी रेट भी बड़ी तेजी से हो रही है।
जी
नॉर्थ ईस्ट उनके कितना नजदीक है।
रोना धोना नहीं, चिंतित नहीं रहना है, अगर अपने भीतर का शौर्य को जगाना।
यह कोई दैवी आपदा है, प्रकृति नाराज है या इंसान की कोई बड़ी भूल है?
मैं जो देख रहा हूँ ये प्रकृति का एक संकेत है।
ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। अपर्णा, सवाल आपसे, चुनाव, उत्तर प्रदेश चुनाव को मात्र एक साल बचा है, ऐसे में आपकी क्या तैयारी है? क्योंकि अगर आपको समाजवादी पार्टी से टिकट नहीं मिलता है तो फिर क्या APARNA यादव, क्योंकि अपर्णा को तो राजनीति करनी है, समाज सेवा कर ही रहे हो आप, तो क्या लगता है, क्या आपको अगर कहीं और से न्योता मिलता है तो आप जा सकती हैं, दामन थाम सकती हैं, चाहे वो कांग्रेस हो या बीजेपी?
आ, सबसे पहले तो मैं ये बोलना चाहती हूँ कि मैंने आदरणीय नेताजी को हमेशा से अपना राजनीतिक गुरु माना है और आदरणीय नेताजी के ही कहने पर मैंने चुनाव लड़ा था पिछला भी, और जो भी मैं करूँगी मैं नेताजी की सहमति से ही करूँगी।
और मुझे पूर्ण विश्वास है, अगर उनको लगता है कि आ, मेरी ज़रूरत है फील्ड में तो डेफिनेटली वो मुझे आ, अपने हिसाब से टिकट दे करके उतारेंगे। उनको लगता है कि भाई अभी ज़रूरत नहीं है तो फिर देखा जाएगा। अगर उनको लगता है कि कहीं और से जो आप कह रही हैं न्योता आकर जो है दे दें और उनको लगेगा ये तो वो उनकी मंतव्य है। पर मैं इस पर कोई पर्सनली अपना हस्तक्षेप नहीं रखूँगी। मैं समाज सेवा करती हूँ, मैं करती आई हूँ और करती रहूँगी। जी।
लेकिन क्या नाराज़गी है? क्यों अपर्णा से इतनी नाराज़गी है पार्टी के आला कमान को? उनका कहना यह है कि अपर्णा लीक से हटकर काम करती हैं, पार्टी से कोई राय मशवरा नहीं करती हैं, कोई उनकी आम राय नहीं होती, क्योंकि जो पार्टी का से होता है उससे अलग से होता है अपर्णा का।
देखिए, मैं आ, हमेशा से मैंने ये सीखा है, क्योंकि मैं पॉलिटिकल साइंस की स्टूडेंट रही हूँ और मेरे आ, कह लीजिए कि आदर्श भी रहे हैं लोहिया। तो लोहिया जी ने कभी भी ये बात देखिए, उन्होंने तो खुले पार्लियामेंट में इंदिरा जी की जहाँ तारीफ़ करी, वो तो धुर विरोधी थे एक दूसरे के, और कहीं ना कहीं जब उनको लगा कि इनकी आलोचना करने की आवश्यक आवश्यकता है तो वो भी करा। आदरणीय नेताजी ने ज़िंदगी भर भाजपा से हमेशा दूरी बना करके रखी, मगर आदरणीय प्रधानमंत्री जी के लिए, मोदी जी के उन्होंने भरी पार्लियामेंट में जो है आशीर्वाद दिया कि वो दोबारा प्रधानमंत्री बने, जबकि उस समय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी खुद ही अपने लिए कह रहे थे कि भाई नेताजी बने या वो बने प्रधानमंत्री, मगर मुझसे कभी बोला नहीं उन्होंने।
लेकिन कहीं ना कहीं ये ये सुगबुगाहट है कि अपर्णा बीजेपी जा सकती हैं, क्योंकि योगी जी से भी आपके काफ़ी करीबी,
देखिए, योगी जी से मेरे जो संपर्क हैं वो आज के नहीं हैं। वो जब एक महंत थे तब भी थे, जब वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे तब भी थे, जब अवैधनाथ जी की डेथ हो गई थी उस समय भी मैं वहाँ पर गई थी। तो ऐसा नहीं है कि मुझे नहीं पता था उस समय कि आदरणीय योगी जी मुख्यमंत्री बन जाएंगे किसी दिन प्रदेश के, और ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं, पर उनका था ये चीज़, उनके अंदर टैलेंट था, उनके अंदर एक काबिलियत थी जिसमें लगा लोगों को कि केंद्र सरकार को लगा कि उनको मुख्यमंत्री बनना चाहिए। तो ये तो देखिए भाग्य की बात है ना, ये तो उनके भाग्य की बात है कि वो मुख्यमंत्री बन गए।
मतलब आपके भी भाग्य की बात है कि अपर्णा बीजेपी में अगर टिकट मिलता है तो चुनाव लड़ सकती हैं।
अब हमें अब देखिए, आप जो है मेरे मुंह में बात डाल रही हैं कि मैंने नहीं कहा, पर मैं ये कह रही हूँ कि जो है मैं आदरणीय मुख्यमंत्री जी का, योगी जी का बहुत आदर करती हूँ, अब भी करती थी, तब भी करती थी और आगे भी करती रहूँगी। जी।
प्रतीक जी, आपकी एडवाइस कितना मायने रखती है, क्योंकि अपर्णा अपनी बेबाकी के लिए जाने जाती हैं।
जी।
ऐसे में अगर अपर्णा को टिकट नहीं मिलता है समाजवादी पार्टी से और इनके पास एक अच्छा ऑफर होता है बीजेपी द्वारा, तो आपकी क्या राय होगी एज अ लेमैन?
जी। जी। देखिए, एज अ लेमैन तो कोई राय जो भी हो मुझे पता नहीं, एज अ हस्बैंड मैं बता सकता हूँ राय क्या होगी। एज अ हस्बैंड मैं ये बता सकता हूँ कि अपर्णा को काम करना पसंद है और उनको काम करने का मौका दिया जाए, ये मेरी विश है हमेशा कि वो काम करें और वो जहाँ से भी काम कर सकती होंगी वो वहाँ से काम करेंगे। प्रोफेशनली प्रोफेशनली हर व्यक्ति को मैं आगे बढ़ना, बढ़ते देखना चाहता हूँ।
एक अच्छे हस्बैंड का ये वाकई में एक सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है, जिनकी ये राय है कि राजनीति में अगर पत्नी को आगे बढ़ना है तो चाहे वो किसी भी पार्टी से चुनाव लड़ें, वो कार्य करें और आगे बढ़ें। अपर्णा, सबसे बड़ी चीज़ कि क्योंकि आप भी देख रही हैं कि चुनाव क्यों हारा गया था। पिछले बार समाजवादी पार्टी ने बहन जी का हाथ थाम करके चुनाव लड़ा था, लेकिन नतीजे सबके सामने थे। परिवार में दो भाग हो गए। इस वक्त भी चाचा पार्टी की अलग पार्टी है, अखिलेश यादव ने अलग तरीके से अपने आप को समा रखा है। लेकिन क्या लगता है कि अब किस तरीके की राजनीति होनी चाहिए कि समाजवादी पार्टी फिर से उभर करके आए, क्योंकि अपोजिशन सबको पता है वीक है।
देखिए, समाजवादी पार्टी या कोई भी पार्टी अगर अपने प्रिंसिपल्स को छोड़ देगी, अगर अपने स्टैट्यूटरी जो प्रिंसिपल्स होते हैं किसी भी पार्टी के, अगर उन पे चलना, आप उस ढर्रे पे चलना छोड़ देंगे, जिस सोच के साथ उस पार्टी को बनाया गया उसको छोड़ देंगे, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं हमें डाउनफॉल झेलना पड़ेगा। आज नहीं तो कल ये चीज़ होनी तय है। और जो पारिवारिक झगड़ा हुआ वो सबसे बड़ा मुख्य कारण है। नेताजी कहते रह गए कि सब लोगों को एक होना चाहिए, सब लोग एक हो जाएं, सारे लोग एक मंच पे आए, नहीं हो पाया क्योंकि उनकी नहीं सुनी जा रही है। तो ये बड़े दुखद है, ये हमारे लिए एज अ बहू बहुत दुखद है।
बिल्कुल, लेकिन हाँ। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से सवाल किया जाता है कि क्या आप चाचा शिवपाल के साथ हाथ मिलाकर के चुनाव लड़ेंगे, तो उनका जवाब ये होता है जितने भी छोटे दल हैं उनके साथ बातचीत जारी रहेगी। चाचा का कहना यह है सम्मानपूर्वक अगर बुलाया जाएगा तो वो साथ होंगे। ऐसे में क्या लगता है?
देखिए, ये दोनों आपस में तय करें, क्योंकि इन दोनों के ही बीच में वाद विवाद हुआ है जिसके वजह से परिवार में इस प्रकार की स्थिति पैदा हो गई है। और एज अ बहू दोनों को लिए मैं ये चाहती हूँ कि भाई एक हो जाए, अच्छी बात है।
Prateek ji, by any chance राजनीति में कदम रखने का कोई <laughs> कोई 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 तो अवसर आप सोच रहे होंगे कि आए, या फिर आप अपना मस्त हैं, अपना you know एक डॉग लवर के तौर पे आपके बहुत वीडियोस आते रहते हैं, you know stray dogs के लिए आप बहुत काम करते हैं, जिम में आप लोगों को बहुत प्रेरित करते हैं कि you know उसके अलावा कहीं ना कहीं आपको लगता है कि नई राजनीति में भी, क्योंकि सब लोग आगे आ रहे हैं, एक मौका मिलता है कार्य करने का।
जी जी। जी। देखिए, बाय प्रोफेशन मैं एंटरप्रेन्योर बिजनेसमैन हूँ, लेकिन प्रोफेशन मेरे कई ढेर सारे हैं। बिज़नेस है मेरा एक एक ये प्रोफेशन हो गया, एक फैमिली मैन का प्रोफेशन हो गया मेरा कि अपनी फैमिली का सबका ख्याल रखना पड़ता है। फिर एक मेरा प्रोफेशन हो गया एज अ वेलफेयर एक्टिविस्ट, मैं पशुओं की बहुत सहायता करता हूँ, मेरी खुद की संस्था भी है। एक ये प्रोफेशन हो गया, इसके अलावा फिर एक एथलीट वाला प्रोफेशन भी हो गया। तो जो सुबह का जो मेरा सुबह का जो आठ बजता है ना, फिर रात में बारह कब बज जाता है मुझे पता नहीं चलता। तो मेरे ख्याल से मैं अपने जीवन से और मैं जो भी कर रहा हूँ, मैं बहुत सफल हूँ हर ही चीज़ में जितनी भी चीज़ें कर रहा हूँ और मेरे ख्याल से मैं बहुत खुश हूँ और I am taking well care of my family and my professions.
और राजनीतिक उथल पुथल से भी थोड़ा दूर है।
हाँ, राजनीतिक उथल पुथल से मैं बहुत दूर हूँ और राजनीति में जो भी चल रहा है मैं उससे बहुत दूर हूँ। तो मेरे ख्याल से मैं खुश हूँ अपनी दुनिया में और मुझे नहीं लगता कि मैं राजनीति में आऊँगा।
जी।
देखिए, मैं आपसे आखिरी बार आपकी ख्वाहिश जानना चाहती हूँ।
जी।
Aparna is a born leader. आपका पहला इंटरव्यू मुझे अभी भी याद है।
नहीं, मैंने ये कहा था ए पॉजिटिव हूँ, तो उसमें बॉर्न लीडर ही होता है।
बॉर्न लीडर ही होता है।
ये कहा गया है।
और दूसरी चीज़ देखिए, जब आपको मतलब इस एरेना में you are easily reachable to people you know, तो आपको ऐसा लगता है कि मौका कहीं से मिले, मौकों को नहीं छोड़ना है।
जी।
और अगर आपके अंदर विल है, पार है, तो आपको नेता बनने से या आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता।
देखिए, मौका मौका अगर बोल रहे हैं आपकी छोड़ना नहीं चाहिए, तो ऐसे मौके बहुत सारे थे जो कि मैंने अपने परिवार के लिए छोड़े भी, और मुझे लगता है कि मुझे फैमिली को मैंने प्रायोरिटी दी और मैंने इस फैमिली को बाइंड रखने के लिए काफ़ी प्रयास किए, नहीं हो सका मुझसे, but it's a very sad situation जो भी हो रहा है अभी। पर आगे क्या होता है, मैं सब कुछ नेताजी पे छोड़ती हूँ, क्योंकि वही मुझे पॉलिटिक्स में लाने वाले हैं।
देखिए, अपर्णा समाजवादी पार्टी से कहाँ की राह तय करती हैं या इसी पार्टी में रहती हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फ़िलहाल हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और जानेंगे इनकी एक छोटी सी लव स्टोरी के बारे में। ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। एनिमल लवर, वो भी स्ट्रे डॉग्स से जो प्रेम है, जब प्रतीक यादव की गाड़ी रुकती है तो कुत्ते आगे पीछे सब डोलने लगते हैं क्योंकि उनको खाने को बहुत कुछ मिलता है। प्रतीक, अगर हम लखनऊ की बात करें, कई ऐसी जगहें हैं जहाँ पर you know देखते हैं कि किसकी गाड़ी है, देखा प्रतीक जी बाहर निकलते हैं और सब कुत्ते लाइन से पूंछ हिला करके उनको खाना मिलता है। अभी हाल ही में आपने एक स्ट्रे डॉग को भी अडॉप्ट किया, घर लेकर के आप आए।
जी जी जी। तो दरअसल बेज़ुबानों को जो असहाय हैं और जिनकी सुनने वाला, जिनके लिए करने वाला कुछ भी नहीं, चाहे वो जो भी हो, चाहे वो डॉग्स हों, चाहे वो काउज हों, चाहे वो कुछ भी, कोई भी एनिमल हो, कोई भी कोई भी बीइंग हो, मैं तो कहता हूँ कि किसी भी लिविंग थिंग को अगर किसी की सहायता की ज़रूरत पड़े और यदि उसकी सहायता कर पा रहे तो मेरे ख्याल से एक बहुत सौभाग्य की बात है।
अपर्णा में आपको क्या ऐसी ख़ास बात लगी कि आपने सोचा कि आप चलो शादी कर ली जाती है अपर्णा से? क्योंकि आप दोनों के विचार ऑब्वियसली चीज़ें अलग हो होंगे लेकिन कहीं ना कहीं प्रेम दिखता है।
देखिए, आपने बोला कि ख़ास बात ऐसी क्या देखी, तो वो दिखने में ना आठ साल हो गए थे तकरीबन, क्योंकि हम मिले थे 2003 में, शादी हमारी हुई है 2011 में। तो आठ साल का लंबा एक समय था, उसके अंदर काफ़ी चीज़ें मैच हुई, काफ़ी चीज़ें मिसमैच हुई, काफ़ी गिले शिकवे दूर हुए, काफ़ी दोस्ती बढ़ी, फिर प्यार बढ़ा। तो ये मतलब आठ साल का सफ़र एक बहुत लंबा सफ़र होता है। तो उसके बाद में हम लोगों ने शादी करी है। तो it did not happen very soon और इन मंथ्स और ओवरनाइट।
मतलब टफ रहा मतलब ये लव स्टोरी थोड़ी ट्विस्ट एंड टर्न वाली।
हाँ, आप समझिए कि उसके बाद में मैं विदेश गया पढ़ने के लिए, मैं लौट के आया, फिर ये विदेश गई पढ़ने के लिए, तो काफ़ी उसमें अब्रॉड आना जाना, ये इधर जाना उधर जाना, सब कुछ लगा रहा। तो काफ़ी काफ़ी लंबी स्टोरी है ये।
अपर्णा को क्या पसंद आया?
मुझे प्रतीक बहुत गंभीर आदमी है, बहुत गंभीर विचारों वाले हैं और is a very simple person and a very family oriented man. तो मुझे बहुत हमेशा से चाहिए था कि whoever should be my life partner should be very family oriented. Sometimes is a big bully.
दो छोटी छोटी बेटियाँ हैं शाइन और ब्लश। अभी ब्लश तो छोटी है लेकिन आपके कई वीडियो सामने आते हैं यू नो आप उनके साथ केक बना रहे हो कुछ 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 करते रहते हो तो वो जो एक फादर कनेक्शन होता है वो दिखता है।
दरअसल सच्चाई ये है कि जब भी मैं ऑफिस में या जिम में नहीं होता हूँ, मैं अपने बच्चों के साथ होता हूँ। तो बच्चों के साथ अभी भी जैसे मैं इंटरव्यू से पहले आया हूँ तो छोटी बेटी को खाना खिला रहा था। तो आ, मुझे मेरे ख्याल से सबसे पहला मेरा धर्म और दायित्व ये है कि मैं अपने बच्चों की परवरिश जितने अच्छे से कर सकूँ उतने अच्छे से करूँ। मेरे लिए मेरे बच्चे सबसे पहले हैं और उसके बाद में दुनिया है।
बिल्कुल। अपर्णा आप गाती बहुत अच्छा है कई शोज़ भी आपने किए हैं और इससे पहले हमने आपके इंटरव्यू में भी आपकी गायकी को देखा था। कितने घंटे रियाज करती हैं? क्योंकि आप पॉलिटिकली you are active also.
अरे आजकल तो है ही नहीं, आजकल तो कोई रियाज नहीं कर रही हूँ मैं, तभी देखिए गला फट गया है क्योंकि पॉलिटिक्स में जैसे शोर है मुझे लग रहा है मेरे अंदर भी आ रहा है <laughs> सुर कहीं भाग रहा है मुझसे दूर।
हम्म। तो कुछ कुछ लय सुर ताल कुछ हो सकता है?
आ, बड़ा मुश्किल है पर थोड़ा सा खा देती हूँ मैं। नैनों में बदरा छाए, बिजुरी भी चमके हाय, ऐसे में बलम मोहे गरवा लगाए, आए। बहुत गलत हो रखा है।
बिल्कुल, बेहद ही सुरीली आवाज़ है और सबसे अच्छी बात यह है कि प्रतीक यादव अब धीरे-धीरे थोड़ा सा मीडिया वालों को समय देने लगे हैं और इसके लिए हम इनके शुक्रगुजार हैं क्योंकि ये राजनीति से बहुत दूर रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं क्योंकि ये जो सेवा करते हैं वो लोगों तक पहुंचनी चाहिए। और इस इंटरव्यू से आप सबको ये संकेत हो गया होगा कि 2022 के चुनाव में APARNA YADAV कौन सी राह को पकड़ेंगी। सहारा समय के लिए कैमरामैन रजनीश कुमार के साथ अलहमरा खान।